हेलो दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, ये टेस्ट सीरीज हमारी वन है और डेली आपके लिए कम से कम एक सीरीज लेकर आएंगे और हमने उस लेवल के हिसाब से आपके लिए टेस्ट सीरीज बनाई है जैसे एचएससी बिल्कुल पूछता है। हर शिफ्ट में चार पाँच प्रश्न या छः प्रश्न ऐसे आ जाते हैं जो आपको किसी बुक या चैनल पर नहीं मिलते हैं, लेकिन वो प्रश्न अगर आपके ठीक हो जाते हैं तो आपका सिलेक्शन ज़रूर हो सकता है, दूसरे स्टूडेंट से आप आगे निकल सकते हैं। तो उसको देखते हुए उसके हिसाब से हमने टेस्ट सीरीज आपके लिए बनाई है। तो मैं आपसे एक और रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप सभी को ये अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो दोस्तों, मेरा पहला प्रश्न है, चार ऑप्शन आपके सामने, हरियाणा में अशोक वाटिका कहाँ पर है? तो वाटिका या पार्क की मैं बात करूं या अभ्यारण्य की मैं बात करूं या नदियों की मैं बात करूं, इनसे बहुत ही ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो पहला प्रश्न है, हरियाणा में अशोक वाटिका कहाँ पर है? तो मैं सीधा आंसर बताऊंगा आप सभी को। तो इसका जो राइट आंसर है, थोड़ा सा समय भी देंगे, ऐसा नहीं है, तो इसका जो सही आंसर है करनाल। तो अशोक वाटिका कहाँ पर है? ये आपकी करनाल में है। तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है, बिल्कुल अच्छे लेवल का प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के प्रसिद्ध गुगोद वाटिका कहाँ पर है? अब आप में से कुछ भाई सोच रहे होंगे पता नहीं कहाँ से प्रश्न लेकर आते हैं, और मेरे पास कमेंट भी आई थी कुछ भाइयों की कि एचएससी ऐसे प्रश्न नहीं पूछता है, बिल्कुल नॉर्मल लेवल के प्रश्न आते हैं। तो भाई नॉर्मल लेवल के प्रश्न आते हैं तो आपका सिलेक्शन अब तक क्यों नहीं हुआ? तो भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करें, थोड़ा सा डीपली वर्क करें, हार्ड वर्क करें, तभी सिलेक्शन होता है। और मैं फिर से कह रहा हूँ, पाँच चार क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, हर शिफ्ट में देखने को मिलते हैं अच्छे लेवल के, और वही आपका सिलेक्शन दिला सकते हैं। तो ऐसे प्रश्न आते हैं तभी तो हम ऐसे प्रश्न लेकर आ रहे हैं। ऐसे प्रश्न ऐसा नहीं है कि हम अपने पास से बनाते हैं, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, बड़ा सोच समझ कर कहाँ कहाँ से प्रश्न बनाने पड़ते हैं। जो एचएससी पूछता है वही प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो मेरा दूसरा प्रश्न है, हरियाणा के प्रसिद्ध गुगोद वाटिका कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर है ये आपकी है रेवाड़ी में। कहाँ पर है? रेवाड़ी। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के प्रसिद्ध चांद वाटिका कहाँ पर है? तो कई प्रश्न लगातार ऐसे आ जाते हैं वाटिका से संबंधित, ऐसा नहीं है कि प्रश्न बनता है, कई बार बन जाते हैं कई प्रश्न। तो हरियाणा के प्रसिद्ध चांद वाटिका कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, जींद में। तो चांद वाटिका कहाँ पर है? जींद में। तो एक प्रश्न और आता है, हरियाणा का हृदय किसे कहते हैं? जींद को कहते हैं। लेकिन प्रश्न आ जाए जींद का हृदय किसे कहते हैं, तो रानी का तालाब। तो ऐसे कुछ प्रश्न मैं अलग से बताता हूँ हर बार। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा का प्रसिद्ध सुरेंद्र सिंह हर्बल पार्क। देखो पार्कों से संबंधित प्रश्न आते हैं, ये बात मैंने पहले ही बोली थी। हरियाणा का प्रसिद्ध सुरेंद्र सिंह हर्बल पार्क कहाँ पर है? तो चार ऑप्शन आपके पास सामने है, बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है भिवानी में है। कहाँ पर है? भिवानी में है।
और भाई कुछ भाई सोच रहे हैं कि अगर ऐसे प्रश्न आ गए तो हमारा सिलेक्शन नहीं होगा, तो भाई वो पेड बैच ज्वाइन कर लें, बिल्कुल डीपली कवर करा रहे हैं, वही लेवल हम लेकर चल रहे हैं जहाँ से आपका सिलेक्शन हो सकता है। और सबसे कमाल की बात है, सबसे बड़ी बात, एक सौ निन्यानवे रुपये हैं, केवल एक बार पे करने, बार बार नहीं करने हैं आपको। और मैं नहीं कहता कि आप हमारे साथ जुड़ें, लेकिन आपका स्कोर आपको बता देगा कि आपको कैसे तैयारी करनी है। अगर ऐसा ही एग्जाम आ गया तो भाई तो फिर आप कैसे तैयारी करेंगे, कैसे आपका सिलेक्शन होगा, तो ये भी आपको देखना है। अगर आप ठीक ठाक स्कोर कर पाते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है किसी का पेड बैच ज्वाइन करने की, आप आराम से अपनी पढ़ाई करते रहें। अगर आपका स्कोर कम है तो भाई ज़रूर संपर्क कर लें, वरना आपको मौका बार बार नहीं मिलेगा। एचएससी बार बार भर्ती नहीं निकालता है। तो स्क्रीन पर आपके सामने नंबर है, यहाँ से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। फिलहाल इसमें ऑफर है 2020 की करंट अफेयर आपको हम फ्री दे रहे हैं, बिल्कुल जब तक है, जब तक एग्जाम डेट डिक्लेयर नहीं होती। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो आप सभी के लिए है, हरियाणा के प्रसिद्ध सतावर वाटिका कहाँ पर है? तो ये प्रश्न बन सकता है, वाटिका से संबंधित फिर प्रश्न आया है। तो हरियाणा की जो प्रसिद्ध सतावर वाटिका कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर है तो ये भी आपकी कहाँ पर है? भिवानी में। कहाँ पर है? भिवानी में। तो दूसरा भी बिल्कुल सही आंसर भिवानी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के प्रसिद्ध बाणगंगा तीर्थ स्थल को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो भाई बिल्कुल आ सकता है यहाँ से प्रश्न, बाणगंगा जो तीर्थ स्थल है इसे किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए, तो बिल्कुल सही आंसर होगा। नरका ताकरी मतलब कि नरक तारी बोलते हैं इसे, तो ये बिल्कुल यहाँ से सही आंसर हो सकता है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के फतेहाबाद जिले का रामगढ़ कैसा स्थल है? तो भाई बिल्कुल बन सकता है, देखो सिंधु घाटी सभ्यता स्थल या कुषाणकालीन या फिर सीसवाल या फिर राखीगढ़ी या फिर कुनिंद है या फिर मीताथल है, तो इनसे संबंधित बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में हर बार। तो ये प्रश्न यहाँ से बन सकता है, हरियाणा के फतेहाबाद जिले का रामगढ़ कैसा स्थल है? तो इसका जो राइट आंसर होगा हड़प्पा कालीन स्थल है। कैसा है? हड़प्पा कालीन स्थल है। और मैं रिक्वेस्ट करता हूं अगर आप सभी को ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ शेयर जरूर कर देना इस वीडियो को। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा का प्रसिद्ध सूती धागा उद्योग फतेहाबाद में कब लगाया गया? देखो यहाँ से प्रश्न बन सकता है, सूती धागा उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है, लेकिन मैंने इसमें डिस्ट्रिक्ट का नाम साथ के साथ दे दिया, आपको कोई दिक्कत नहीं है। तो ये पूछ रहा है इसमें ये कब स्थापित किया गया था, तो बिल्कुल यहाँ से प्रश्न बन सकता है। इसका जो राइट आंसर है बिल्कुल सही आंसर है उन्नीस सौ तिरसठ, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं जो कि आप सभी के लिए है, बिल्कुल हरियाणा का प्रसिद्ध क्रिकेटर अजीत चंदेला का संबंध किस जिले से है? देखो युजवेंद्र चहल, नवदीप सिंह सैनी, कपिल देव, वीरेंद्र सिंह सहवाग, अजय बत्रा जो भी हैं इन सभी को जानते हैं, सब जानते हैं इन सभी को। लेकिन क्रिकेटर अजीत चंदेला जो कि प्रसिद्ध खिलाड़ी एक प्रकार से, इनका संबंध किस जिले से है? तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है। तो इसका जो राइट आंसर है फरीदाबाद। और भाई सच्चाई से बताना कितना प्रश्न आप बिल्कुल ठीक ठाक कर पाए, पच्चीस प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा में झरना मंदिर कहाँ पर है? तो ये प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, हरियाणा में झरना मंदिर कहाँ पर है? तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है बिल्कुल, और इसका जो राइट आंसर है फरीदाबाद। तो झरना मंदिर कहाँ पर है? ये आपका फरीदाबाद के अंदर है। एकलव्य मंदिर पूछा था एचएससी में, प्रश्न आया था हरियाणा पुलिस के एग्जाम में, तो ये खांडसा है, और खांडसा कहाँ पर है? गुरुग्राम में। लेकिन एग्जाम में जो पूछा गया था मैं आपको बताना चाहता हूँ, डिस्ट्रिक्ट का नाम भी साथ था और स्थान का नाम भी साथ था, तो स्थान पर आंसर लगाना, आपको डिस्ट्रिक्ट पर नहीं लगाना। जैसे कई बार मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र है सभी जानते हैं गुरुग्राम में है, मानेसर में है, लेकिन कई बार जो स्थान आ जाता है उसका नाम पूछ लेता है नैनवाल। तो ये कहाँ पर है? नैनवाल एक स्थान है, मानेसर के अंदर है और इसकी डेट भी पूछ सकता है, उन्नीस सौ सत्तानवे में स्थापित किया गया। तो भाई बिल्कुल ऐसे ही पढ़े तभी कुछ हो सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं, पावर लूम उद्योग किस जिले का प्रसिद्ध है? तो भाई यहाँ से प्रश्न बन सकता है, जो पावर लूम उद्योग है किस जिले का प्रसिद्ध है, तो यहाँ से प्रश्न बिल्कुल बन सकता है और अच्छा प्रश्न है। तो इसका जो राइट आंसर है, तो इसका भी जो सही आंसर होगा फरीदाबाद। तो सही आंसर क्या होगा? फरीदाबाद। कहाँ का प्रसिद्ध है भाई? ये भी फरीदाबाद का प्रसिद्ध है। तो एक हिना मेहंदी उद्योग है, कौन सा? हिना मेहंदी मेहंदी उद्योग, ये भी किस जिले का प्रसिद्ध है? फरीदाबाद का है। मलिन बस्तियों का शहर भी किसे कहते हैं? फरीदाबाद को कहते हैं। तो यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के किस शहर को विरासत का शहर भी कहते हैं? तो भाई ये अच्छा प्रश्न है, एग्जाम जो हुए थे ऑनलाइन उसमें ये प्रश्न पूछा गया था मेरे हिसाब से, हरियाणा किस शहर को विरासत का शहर भी कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है नारनौल। किसे कहते हैं? नारनौल को विरासत का शहर भी कहते हैं, सिंगों का डहर भी कहते हैं, किसे कहते हैं? तो यही आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं जो कि आप सभी के लिए अगला प्रश्न है, हरियाणा का एकमात्र ऐसा खनिज जो आग में नहीं जलता किस जिले में मिलता है? तो बिल्कुल ये तो सिंपल है, सभी इसका आंसर बता देंगे। तो इसका जो राइट आंसर है कौन सा है? महेंद्रगढ़ नारनौल, बिल्कुल सही आंसर है। इजी प्रश्न, कुछ प्रश्न इजी आते हैं, हम इसलिए बार बार कहते हैं नॉर्मल के साथ साथ हार्ड की तैयारी जरूरी है। आग में नहीं जलने वाला खनिज का क्या नाम है? तो सभी जानते हैं इसे, लेकिन कुछ भाई जो पहली बार एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके साथ गलती हो सकती है, उन्हें धोखा हो सकता है, उन्हें पता नहीं हो, तो इसका सही जो आंसर होगा ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के किस परियोजना का प्रयोग सूखा राहत योजना में किया गया? तो भाई ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हरियाणा की किस परियोजना का प्रमुख सूखा राहत योजना में किया गया? मतलब कि अकाल के सम, समय में जब सूखा पड़ गई थी तो पानी की कमी हो गई थी, तो उस समय किस योजना का प्रयोग किया गया था? नांगल उत्थान सिंचाई परियोजना। कब लगाई गई? उन्नीस सौ सतासी। और मैं फिर से कह रहा हूँ, प्लीज़ इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न जो आप सभी के लिए है, पांच मंजिला इमारत किस किसे कहते हैं? तो अब यहाँ से कंफ्यूजिंग होती है बिल्कुल, आप बोलेंगे पता नहीं फिर से, लेकिन सिंपल प्रश्न है, सभी जानते हैं उस प्रश्न को आंसर, लेकिन पता नहीं इसे किस दूसरे नाम से जानते हैं। पांच मंजिला इमारत किस किसे कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर है बीरबल का छत्ता, इसे बोलते हैं पांच मंजिला इमारत भी कहते हैं किसे? बीरबल का छत्ता। लेकिन प्रश्न आ जाता है बीरबल का छत्ता, सभी इसका आंसर लगा देते कहाँ पर है, लेकिन पूछ लिया प्रश्न पांच मंजिला इमारत कहाँ पर है या किसे कहते हैं, तो बीरबल का छत्ता। तो भाई यही हम कराते हैं उसमें पेड बैच में, हम हराम का नहीं ले रहे हैं, मेहनत का आपसे हम मांग रहे हैं। अगर जो भी भाई हमारे साथ जुड़ेगा तो उसे ज़रूर बेनिफिट होगा, इसलिए हम आपसे कहते हैं कि गहराई के साथ पढ़े, वही पढ़े जहाँ से आपका एग्जाम क्लियर हो सकता है।
अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के प्रसिद्ध जल महल की सत्यापन कैसी है? तो भाई जल महल सभी जानते हैं कहाँ पर है, सब जानते हैं, नारनौल में है या फिर महेंद्रगढ़ में पड़ता है, कहाँ पर है जल महल सभी जानते हैं। उस जल महल की हम बात नहीं कर रहे जो दूसरा है, लेकिन इसका जो प्रश्न पूछा है इसकी सत्यापन कैसी है, जो किस तरह का है, तो इसका जो राइट आंसर है अकबरी स्टाइल का। कैसा है? अकबरी स्टाइल। तो इंपॉर्टेंट यहाँ से प्रश्न बन सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं, हिंदू मुस्लिम चामुंडा देवी मंदिर किसके लिए प्रसिद्ध है भाई? हिंदू जो मुस्लिम चामुंडा देवी मंदिर है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो बिल्कुल यहाँ से प्रश्न बन सकता है, तो ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका जो राइट आंसर होगा सभी धर्मों की एकता। किसके लिए प्रसिद्ध है? सभी धर्मों की एकता के लिए प्रसिद्ध है। और आंसर आपको देना है हिंदू जो मुस्लिम चामुंडा देवी मंदिर है ये हरियाणा के किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो आप इसका कमेंट करके हमें आंसर बताएँ। हरियाणा के प्रसिद्ध व्यक्ति राव तुलाराम का वास्तविक नाम क्या था? तो सभी जानते हैं राव तुलाराम जो अहीर घराने से थे, तो सभी जानते हैं। लेकिन इसका जो वास्तविक नाम पूछ लिया गया है, जैसे कि कई बार आता है सर छोटू राम का वास्तविक नाम क्या था, तो ये प्रश्न भी बन सकता है, या फिर आता है राव तुलाराम का वास्तविक नाम क्या था, तो ये भी बन सकता है। तो इसका जो राइट आंसर है तुलसिंह। क्या नाम था? तुलसिंह। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले में एक प्रसिद्ध कनीना गांव किस शताब्दी का? देखो महेंद्रगढ़ जिले में एक प्रसिद्ध कनीना गांव है, सभी जानते हैं कनीना गांव कहाँ पर है, महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट में। लेकिन पूछ ले यहाँ से प्रश्न किस शताब्दी का बना हुआ है, तो भाई बिल्कुल कंफ्यूजिंग हो जाएगी, बिल्कुल आप इसका आंसर नहीं दे पाएंगे। तो इसका जो राइट आंसर है ये तेरहवीं शताब्दी का बना हुआ। कौन सी शताब्दी का बना हुआ है? तेरहवीं शताब्दी का बना हुआ है। हरियाणा के प्रसिद्ध कोटला झील का वर्णन किस में मिलता है? तो ये प्रश्न है, बिल्कुल अच्छा प्रश्न है। तो इसका जो आंसर आप सभी बताएंगे, तो ये जो हरियाणा के प्रसिद्ध कोटला झील का वर्णन किस में मिलता है, तो इसका जो राइट आंसर है बाबरनामा। किस में मिलता है? बाबरनामा। तो सही आंसर होगा, तो बिल्कुल सही आंसर यही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, ऋषि मुनियों की कर्मस्थली किसे कहा जाता है? तो बिल्कुल सही आंसर है, इसका जो सही आंसर आप सभी बताएंगे। चार ऑप्शन आपके पास में। ऋषि मुनियों की कर्मस्थली किसे कहा जाता है? शेख मूसा की मजार। किसे कहते हैं? शेख मूसा की मजार को कहते हैं। किसकी कर्मस्थली? ऋषियों की। तो भाई मैं ऐसा नहीं है कि अच्छे प्रश्न नहीं कराता हूँ, मेरा लेवल हमेशा अच्छा होता है, लेकिन अभी जो दिक्कत है हमारे चैनल पर इतने व्यूअर और सब्सक्राइबर नहीं है, तो इसलिए अभी कुछ थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। लेकिन आने वाले समय में इसकी भरपूर यात्रा हमारे यानी कि भरपूर मात्रा में व्यूअर और सब्सक्राइब हमारे चैनल पर होंगे, क्योंकि हम अच्छे लेवल की तैयारी कराते हैं, धीरे धीरे हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जो आप हमारे साथ जुड़ते जा रहे हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा के प्रसिद्ध तावड़ू के किले को अन्य किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो चार ऑप्शन आपके पास में, हरियाणा के प्रसिद्ध तावड़ू के किले को अन्य किस दूसरे नाम से जानते हैं? तो भाई ये प्रश्न बिल्कुल बन सकता है। तो इसका जो सही आंसर होगा राजा नाहर सिंह के किले के नाम से जानते हैं। किससे? राजा नाहर सिंह के किले के संबंध के किले के नाम से जानते हैं। लेकिन राजा नाहर सिंह का संबंध किस जिले से है? तो आप सभी का जो सही आंसर होगा बल्लभगढ़ फरीदाबाद। अगला प्रश्न देखते हैं, जहाँ पर एक सांस्कृतिक उत्सव का मेले का आयोजन भी किया जाता है। जो लास्ट वीडियो मैंने पूछा था कि भाई सांस्कृतिक जो महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाता है, राजा नाहर सिंह के महल में किया जाता है, उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार किया गया था। तो ये प्रश्न भी वहाँ से मैंने कई बार आपको बताया, लेकिन हो सकता है तो ये पूछ तावड़ू के किले का दूसरा क्या नाम है, तो राजा नाहर सिंह का किले के नाम से जाना जाता है। तो बिल्कुल यहाँ से प्रश्न बन सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं जो कि अच्छा प्रश्न है, हरियाणा का कौन सा जिला लचीले खिलौने बनाने के लिए देश भर में प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट प्रश्न, हरियाणा कौन सा जिला लचीले खिलौने बनाने के लिए देश भर में प्रसिद्ध है? तो इसका जो राइट आंसर होगा मेवात। कौन सा है? मेवात, बिल्कुल सही आंसर है। क्या होगा इसका सही आंसर? मेवात इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा का और देश का पहला चल न्यायालय है जो कि मेवात में है। सभी को इसका आंसर पता है, ये कहाँ पर है? देश का और हरियाणा का पहला चल न्यायालय कहाँ पर है? मेवात में स्थापित किया गया। लेकिन इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई, ये प्रश्न पुट हो सकता है। इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसका जो राइट आंसर है बाल कृष्ण के द्वारा। किसके द्वारा? बाल कृष्ण के द्वारा। इंपॉर्टेंट प्रश्न बिल्कुल। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा में गवर्नमेंट पार्क कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो ये प्रश्न भी आ सकता है, हरियाणा में गवर्नमेंट पार्क कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर होगा मेवात। कहाँ पर स्थापित किया गया है? मेवात। और दोस्तों कमेंट करना कितने प्रश्न आपने ठीक करे हैं या कितने आपसे नहीं हो पाए हैं, तो ज़रूर सच्चाई से बताना। और किसी भाई को अच्छे से तैयारी करनी है और मौके बार बार नहीं मिलते और उसे पता है कि सिलेक्शन नहीं हो सकता, तो वो चैनल हमारा ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ साथ हमारा पेड बैच भी ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि हम अच्छे लेवल की तैयारी करा रहे हैं। वहाँ पर स्क्रीन पर आपके सामने नंबर है, जस्ट तुरंत कॉल मिलाएँ, जैसे भी आपको समय मिले उसके अनुसार आप बात कर सकते हैं, मैसेज छोड़ सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ ये सीरीज आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। और दोस्तों आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।